दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम घर बैठे बैठे google pay के ऊपर अपना जो अकाउंट है उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। अब वैसे तो ये एक बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है, लेकिन फिर भी काफ़ी लोगों का इसके ऊपर एक डाउट होता है। तो इस वीडियो में मैं अभी आपको लाइव एकदम प्रोसेस बताऊंगा, एकदम आपके सामने करके बताऊंगा कि google pay, जैसे सबसे पहले तो आपको google pay जो एप्लीकेशन है वो एक तरह से आप प्ले स्टोर पर या ऐप स्टोर पर जाके कहीं से भी उसे इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर उसका जो इंस्टॉल करने का लिंक है वो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है जी। तो जैसे ही मतलब google pay आप प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पे जाओगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस हमारे सामने दिखाई देगा। सबसे पहले हमें इस ऐप को ओपन करना है। ठीक है जी। अब मेरे पास कोई एक बैंक अकाउंट होना चाहिए इसको लिंक करने के लिए, ताकि मैं इससे आसानी से किसी को भी पैसा दे सकूं और किसी से भी आसानी से पैसा ले सकूं। ठीक है जी। अब कुछ ऐसा इंटरफेस सबसे आगे मेरे को दिखाई देगा। यहाँ बेसिक परमिशन मांग रहा है, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। अब सबसे ऊपर देखो तो यहाँ पे सबसे पहले पूछ रहे हैं कि अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दो। तो जिस भी बैंक के साथ, मान लो आपका bank State Bank of India, मतलब अकाउंट जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ जो भी मोबाइल नंबर आपका लिंक है वो मोबाइल नंबर एंटर करना है। तो जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उससे कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, सबसे पहले वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ एंटर करना है। तो फटाफट से मैं अपना जो मोबाइल नंबर है यहाँ, यहाँ पे एक बार एंटर कर देता हूँ। अब मोबाइल नंबर मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। उसके बाद सिंपली हमें क्या करना है, नीचे जो है कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे ही कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा ना, तो कुछ ऐसा इंटरफेस मेरे सामने दिखाई देगा। यहाँ पे मेरे पास तो एक ही ईमेल आईडी है, तो एक ही ईमेल आईडी दिखा रहा है। कई बार लोगों की मोबाइल फोन में तीन चार ईमेल आईडी होती है, तो जो भी ईमेल आईडी आप बैंक के साथ रजिस्टर आपकी हो रखी है, मतलब आपको पता ही होगा, तो कोई भी मोटी बात यह कि एक ईमेल आईडी आपको सेलेक्ट करनी है। तो मेरी एक ही ईमेल आईडी दिखा रहा है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे उस ईमेल आईडी के ऊपर क्लिक कर दूंगा और सबसे नीचे यहाँ पे जो एक्सेप्ट का ऑप्शन आ रहा है इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। उसके बाद बोल रहे हैं वेरीफाई your phone number. अब जो मैंने पीछे मोबाइल नंबर एंटर किया था जो बैंक के साथ रजिस्टर्ड था, उस मोबाइल नंबर पर वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी आया है। देखो यहाँ पे ओटीपी ऊपर आ भी रहा है, तो वो ओटीपी मेरे को सिंपली यहाँ पे एंटर करना है। नीचे ऑटोमेटिकली इसने उठा भी लिया, तो ये ओटीपी मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। थोड़ा सा ये वेरिफिकेशन के लिए टाइम ले रहा है, तो आपको इसी पेज पे बने रहना है। अब यहाँ पे नॉर्मल मैं google pay के पे के जो मेन इंटरफेस है उस पर पहुंच गया हूँ। यहाँ पे सबसे पहले तो मतलब कुछ ऐसा इंटरफेस दिखा रहा है, तो आपको यहाँ पे नोट नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ठीक है जी, मतलब ये बेसिक सा पेज खुल गया था। अब यहाँ पे हम google pay के मेन इंटरफेस पे पहुंच गए। मैं भी आपको सारा कुछ करके बताऊंगा कैसे आपको यूपीआई आईडी सेट करनी है, कैसे आप उस यूपीआई आईडी की मदद से अपने अकाउंट में पैसा ले सकते हो, कैसे जो भी आपने पीछे मोबाइल नंबर एंटर किया उसको किसी को भी दे के पैसा ले सकते हो, और कैसे हम क्यूआर कोड स्कैन करके किसी को पैसा भेज भी सकते हो। तो ये सारा का सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा अभी। ठीक है, अब सबसे पहला हमें क्या काम करना है, सबसे ऊपर ही दिखा रहा है ऐड बैंक अकाउंट, मतलब जो भी आपका बैंक अकाउंट है सबसे पहले तो हमें वो ऐड करना है, तभी तो पैसे कटेंगे। तो यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर दूंगा। अब मेरा जो बैंक अकाउंट है वो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में, ठीक है जी। तो इसका मेरे पास ये डेबिट कार्ड है, इसके पीछे अकाउंट नंबर वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है। तो कहने का मतलब मेरा जो बैंक अकाउंट है वो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में है। तो यहाँ पे मेरे पास सारे के सारे बैंक्स दिखा रहा है, ठीक है। तो AU स्मॉल फाइनेंस बैंक तो ऊपर ऊपर ही आ रहा है। अगर मान लो किसी का कोई और बैंक है तो ऊपर सर्च बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करके, जैसे मान लो एयू ही लिखना है तो मैं यहाँ पे एयू टाइप भी कर सकता था, ठीक है जी। हाँ, एयू स्मॉल फाइनेंस, ठीक है जी, तो मतलब सर्च भी कर सकते हो। तो मैंने AU small finance bank select किया, नीचे मेरा मोबाइल नंबर आ गया, क्योंकि मेरा यही mobile number AU small finance bank के साथ लिंक है, मैंने पीछे भी यही मोबाइल नंबर डाला था। तो मेरे को यहाँ सिंपली नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब ये थोड़ा सा लोडिंग टाइम लेगा, ये बोल रहा है ये मैसेज सेंड कर दो, तो यहाँ पे मैं सेंड के ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। ये जैसे ही मैसेज सेंड होएगा ये मेरा मोबाइल नंबर वेरीफाई करना शुरू कर देगा, यानी मेरा जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई कर रहा है कि वो ये mobile number AU small finance bank के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं है, ठीक है जी। तो यहाँ पे इसने वेरीफाई कर लिया, बोल रहा है वेरीफाई your bank account, तो यहाँ पे बोल रहा है डेबिट स्लैश एटीएम से कर सकते हो या फिर आधार से। अब आपको जो मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है, हो सकता है कईयों के पास क्या होता है कि ये जैसे मेरे पास तो ये डेबिट कार्ड है, इसका पिन भी जनरेट कर रखा है, सब कुछ है, तो मैं पहले वाले ऑप्शन को भी सेलेक्ट कर सकता हूं कि वेरीफाई कर लूं डेबिट या एटीएम कार्ड से। मान लो मेरे पास ये एटीएम कार्ड ना होता और मेरे को फिर google pay चलाना होता, तो उस केस में मैं सेकंड वाले ऑप्शन से यानी सिर्फ आधार कार्ड से भी अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकता हूं। तो मैं दोनों ही आपको करके बताता हूं। जैसे मान लो पहला मैं वेरीफाई करता हूं डेबिट कार्ड से, तो डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया, नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। उसके बाद ये बोल रहा है कि जी आपका जो डेबिट कार्ड है ना, ये जो डेबिट कार्ड है इसके पीछे जो डेबिट कार्ड नंबर लिखा है उसके छह अंक आप एंटर कर दीजिए, यानी ये जो लास्ट के छह अंक है ये आप एंटर कर दीजिए। तो डेबिट कार्ड के पीछे मैं अपने छह अंक देख लेता हूं लास्ट के, तो मैंने यहाँ छह अंक एंटर कर दिए। नीचे बोल रहा है कि मंथ और ईयर एक्सपायरी डेट क्या है, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैं मंथ और ईयर एक्सपायरी डेट भी लिख देता हूँ। तो ये मैंने कर दिया, लास्ट के अंक लिख दिए, मंथ एक्सपायरी लिख दी, उसके बाद नीचे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। अब बोल रहे क्रिएट अ यूपीआई पिन, जैसे इसने मेरा बैंक अकाउंट तो उठा लिया, यहाँ पे पूरा का पूरा बैंक अकाउंट उठा लिया, नीचे मेरे को अपना पिन सेट करना है, तो मैं क्रिएट पिन के ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है जी। उसके बाद ये लोडिंग टाइम ले रहा है, ओटीपी मेरे फोन पे इसने भेज दिया है, फटाफट यहाँ पे मैं जो है अपना ओटीपी एंटर कर देता हूँ। अच्छा जी, ओटीपी मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। उसके बाद बोल रहा है अब अपना चार अंकों का पिन सेट कर लो, यानी जब भी मैं google pay से किसी को पेमेंट करूंगा तो यही चार अंकों का पिन मेरे को काम में आएगा। तो मैं यहाँ कोई भी अपना चार अंकों का पिन सेट कर लेता हूँ, ठीक है जी। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे चार अंकों का पिन सेट किया, नीचे मेरे को सबमिट पे क्लिक करना है। फिर बोल रहा है कि दोबारा से वही सेम पिन एंटर कर दो वेरिफिकेशन के लिए, तो मैं दोबारा से जो है वही सेम पिन एंटर कर दूंगा। दोबारा सेम पिन एंटर करने के बाद नीचे सबमिट के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर दूंगा। अब दोबारा से जो मैंने यहाँ पे पिन सेट किया, उसके बाद यहाँ पे देखो टिक बना आ गया बैंक अकाउंट एडिट, यानी मेरा जो ये एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का अकाउंट था ये मेरा google pay पे ऐड हो चुका है, ठीक है जी। तो यहाँ पे अब ये नीचे बोल रहा है कि receive money from any UPI app, तो यहाँ पे मैं सेट यूपीआई नंबर भी कर लेता हूँ, यानी मैं अपनी यूपीआई आईडी को भी सेट कर लेता हूँ। यानी अभी मेरा जो ये मोबाइल नंबर है ये google pay के साथ तो ऐड हो चुका है, मेरा बैंक अकाउंट google pay के साथ ऐड हो चुका है, यानी अब मैं किसी को पैसा तो भेज सकता हूं, लेकिन अब मैं अपनी यूपीआई आईडी भी सेट कर लेता हूं ताकि मैं अपनी यूपीआई आईडी किसी को दे सकूं पैसा रिसीव करने के लिए, ठीक है जी। तो मैंने यहाँ पे सेट किया है, तो यहाँ पे बोल रहा है सेटिंग यूपीआई नंबर, थोड़ा सा ये लोडिंग टाइम ले रहा है, तो आपको इसी पेज पे बने रहना है। अच्छा जी, यहाँ पे बोल रहा है your UPI UPI number is ready, तो यहाँ पे नीचे आपको गोट it के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब हमारा जो यूपीआई नंबर है वो भी ऐड हो चुका है। इसने कुछ ये की पॉइंट्स बताए हैं, आपको कुछ नहीं करना, सिंपली नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो हम मेन पेज पे पहुंच गए हैं, कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अब जैसे मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे मान लो मेरे को किसी को स्कैन करके पेमेंट भेजना है, तो मैं यहाँ पे स्कैन क्यूआर कोड के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे बेसिक परमिशन पे अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। अब ये मेरा क्यूआर कोड खुल गया। जैसे मान लो मेरे को किसी भी स्कैनर पे भेजना है, इस पे भेजना है, तो मैंने यहाँ पे इसको स्कैन किया, ठीक है जी, यहाँ पे स्कैन किया। अमाउंट मान लो मेरे को डालना है फाइव हंड्रेड रुपीज़, तो यहाँ पे जैसे ही मैंने अमाउंट डाला फाइव हंड्रेड, ठीक है, तो यहाँ पे इसने ऑटोमेटिक उठा लिया कि A U small finance bank. तो यहाँ पे मैं नीचे पे के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, बेसिक परमिशन अलाउ करूंगा, ठीक है जी। यहाँ पे जो पीछे मैंने चार अंकों का पिन सेट किया था वो पिन यहाँ पे एंटर करूंगा। पिन एंटर करने के बाद सबमिट करूंगा। ये थोड़ा सा लोडिंग टाइम लेगा और यहाँ पे जो है मैंने पेमेंट सेंड कर दिया। तो पहला स्टेप हमारा हो गया कि अगर किसी को भी पेमेंट स्कैन करके भेजनी है तो यहाँ पे सीधा हम आसानी से स्कैन क्यूआर कोड पे जाएंगे और किसी को भी पेमेंट जो है वो कर देंगे, ठीक है। यहाँ मैंने डन किया। अब ये देखो यार रिवॉर्ड पॉइंट आ गया, तो वो ठीक है, वो आते रहते हैं, वो अलग बात है। मान लो मेरे को अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना है, तो इसी पे ही थोड़ा सा मैं नीचे की तरफ आऊँगा, यहाँ पे देखो चेक बैंक बैलेंस, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पे वही अपना चार अंकों का पिन सेट करूँगा, सेट करूँगा कह रहा हूँ, पिन डालूंगा। पिन डालने के बाद सबमिट करूँगा, तो यहाँ पे जो है मेरे को जो मेरा A U small finance bank का बैलेंस है, जैसे इसमें पच्चीस हज़ार पड़ा है, तो इसने A U small finance bank का जो बैलेंस है वो यहाँ पे शो कर दिया। इसके अलावा मान लो अब मेरे को ये चाहिए कि मेरा क्यूआर कोड कौन सा है, तो मैं यहाँ पे अपने इस आइकन के ऊपर क्लिक करूंगा। आइकन पे क्लिक करने के बाद दोबारा इसके ऊपर क्लिक करूंगा ना, तो मेरा क्यूआर कोड खुल जाएगा और इस क्यूआर कोड को मैं किसी को भी भेज सकता हूँ और ये क्यूआर कोड जैसे चला जाएगा, जैसे मैंने इसमें क्यूआर कोड आपको दिखाया ना, तो वैसे ही ये क्यूआर कोड मैं अपने किसी भी दोस्त को भेज सकता हूँ अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे क्यूआर कोड पर कोई स्कैन करे। बाकी अगर आप चाहते हो जो मैंने मोबाइल नंबर स्टार्टिंग में एंटर किया था वही मेरा google pay का नंबर हो जाएगा। उस मोबाइल वो वाला मोबाइल नंबर भी अगर आप किसी को भेजोगे तो वो भी जो है आप उस मोबाइल नंबर पे भी जो भी आपको पैसे भेजेगा तो वो भी आपके ही अकाउंट में आएंगे। जैसे मेरे केस में A U small finance bank का जो बैंक अकाउंट मैंने ऐड किया है उसके अंदर ही फिर मेरे को वो पैसे रिसीव होंगे। इसके अलावा यहाँ पे जो है मैं यूपीआई लाइट का जो ऑप्शन है उसे भी एक्टिवेट कर सकता हूँ। यूपीआई लाइट के ऑप्शन पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि यूपीआई लाइट में मतलब कोई भी एक बैलेंस ऐड कर लो आप, सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, कुछ भी यूपीआई लाइट में बैलेंस रख सकते हो। यूपीआई लाइट में आपका जो भी बैलेंस पड़ा होगा ना, उसका बस फ़ायदा ये है कि उससे google pay जो एप्लीकेशन है और फास्ट हो जाएगी। जैसे उदाहरण के तौर पे मैंने यहाँ पे सौ रुपये एंटर किए यूपीआई लाइट के अंदर, ठीक है। अब मान लो ये सौ रुपये ऐड हो गए। अब मैं मान लो किसी को भी क्यूआर कोड से स्कैन करता हूँ, मान लो उसी क्यूआर कोड पे दोबारा एंटर करते हैं। अब मान लो मैं यहाँ पे सौ रुपये ही भेज रहा हूँ, ठीक है जी। तो अब देखो यूपीआई लाइट का जो बैलेंस है वो सौ रुपये था। अब मैं जैसे ही सौ रुपये भेजूंगा यूपीआई लाइट से तो मेरे को बार बार पिन एंटर करने की भी जरूरत नहीं है। भाई किसी को स्कैन किया और सीधा क्लिक किया और पेमेंट जो है सामने चली गई। तो यूपीआई लाइट जो है google pay एप्लीकेशन को और भी ज़्यादा फास्ट बना देते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है, मतलब ये सब कुछ था google pay एप्लीकेशन के बारे में। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था। बाकी इंस्टॉल करने का जो ऐप का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है। आसानी से जो है आप इस google pay app को इंस्टॉल करके मतलब दो मिनट में आसानी से आप एक्टिवेट कर सकते हो और इसे आप इस्तेमाल कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.